स्वागत है आपका अपने YouTube channel N के क्लासेस पर। दोस्तों, आज इस वीडियो में परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न प्रश्न देख लीजिए, आत्मकथा और जीवनी में अंतर आपको बताना है। जिस तरह से उत्तर मैं आपको बताऊंगा पूरे YouTube channel पर आपको ऐसा उत्तर नहीं मिलने वाला है, क्योंकि जो मैं उत्तर बताऊंगा पूरे सरल एवं सटीक शब्दों में बताऊंगा। जब भी आप उत्तर पुस्तिका पर लिखेंगे पूरा का पूरा नंबर मिलेगा, एक नंबर भी नहीं कटने दूंगा। ऐसे शब्दों का उपयोग आपको करना है और पूरा का पूरा छाप कराना है। जी हाँ दोस्तों, आपका एक नंबर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को पूरे मन से पूरे दिल से सब्सक्राइब कर, एक प्यारा सा कमेंट कर, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो दोस्तों, आपको एक तरफ लिखना है आत्मकथा और एक तरफ लिखना है जीवनी। जी हाँ दोस्तों, एक तरफ आत्मकथा और एक तरफ जीवनी। जो पहला अंतर है, आत्मकथा स्वयं के द्वारा लिखी जाती है। जो आत्मकथा होता है स्वयं के द्वारा लिखी जाती है, किंतु जो जीवनी होता है, जीवनी किसी दूसरे के द्वारा लिखी जाती है, यानी कि आपके जीवन के बारे में कोई दूसरा कोई विस्तृत जानकारी दे, यानी कि रचना करे, उसे जीवनी कहते हैं। आत्मकथा स्वयं के द्वारा लिखी जाती है। फिर इसके बाद दूसरा देख लीजिए, यहाँ पे आत्मकथा में लेखक अपनी स्वयं की कथा लिखता है, यानी कि जो आत्मकथा होता है, जो लेखक होता है या लेखिका जो होते हैं, ये स्वयं की कथा लिखते हैं, यानी कि अपनी कथा लिखते हैं। किसमें? आत्मकथा में। किंतु जो जीवनी होता है, जीवनी किसी महापुरुष के जीवन पर आधारित होता है। जीवनी किसी भी महापुरुष के बारे में अगर आपको पढ़ने को मिल रहा है तो समझ लीजिए वो किस क्या है, जीवनी है। इसी तरह तीसरा अंतर देख लीजिए साथियों, जो तीसरा अंतर है यहाँ पे देख लीजिए, आत्मकथा कथात्मक शैली में लिखी जाती है, यानी कि आत्मकथा जो होता है किसमें लिखी जाती है, कथात्मक शैली में लिखी जाती है। किंतु जो जीवनी होता है, जीवनी वर्णनात्मक शैली में लिखी जाती है। किसमें? वर्णनात्मक शैली में। और फिर चौथा अंतर देख लीजिए, आत्मकथा में लेखक स्वयं के विचार व्यक्त करता है। किसके विचार व्यक्त करता है? स्वयं के। लेकिन जीवनी में लेखक स्वयं के विचार व्यक्त नहीं करता, इसलिए उसे क्या कहते हैं? जीवनी। और आत्मकथा का बहुत इंपॉर्टेंट, यानी कि आपको सरल एवं सटीक शब्दों में अंतर बताया मैंने, और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पांचवा अंतर देख लीजिए, रचना और उनके कवि। तो साथियों यहाँ पे पांचवें अंतर में आपको उदाहरण लिख देना है। मेरी कहानी नेहरू जी की, कुछ आप बीती कुछ जग बीती, भारतेंदु हरिश्चंद्र। इसी तरह दो इसके भी लिखना है, आवारा मसीहा विष्णु प्रभाकर जी का है, कलम की सिपाही अमृत राय जी का है। इस तरह से आत्मकथा और जीवनी का अंतर कंप्लीट होता है। बहुत ही सरल है, प्रश्न को अच्छे से पढ़ लीजिए, पेपर में कई बार आ चुका है, बहुत इंपॉर्टेंट है। चैनल में नए सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो के साथ जल्दी मिलेंगे दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।